असलाम लेकुम गाईज वेलकम बैक तो मैं चैनल चुड़ेईज मेन्यू हम बनानी जा रहे हैं तोधी मज़ेदार से पिन्विल पैटीज और ये मज़ेदार से चिकन पिन्विल पैटीज जो है आप बनाना सीखेंगे एर फ्रायर में और उसके इलावा मैं आपको कहते हैं य Nearly रेसिपी शुरू करने से पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने लिया है ऑल्य और इसके अंदर मैंने एड किया है मक्षन को म और प्यास को हम करेंगे सौते जब इसका कच्छा पंद दूर हो जाएगा तो मैं इसके अंदर एड़ करूँगी काली मिर्च और नमक और यह आप अपने टेस्ट के मताबिक भी एड़ कर सकते हैं काली मिर्च और नमक एड़ करने के बाद मैं इसको करूँगी अच्छे से मिक्स और अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर 200 ग्राम के बराबर चिकन जो कि मैंने उबाल के और श्रेड करके रखी हुई है और चिकन को करेंगी हम इसके साथ अच्छे से मिक्स चिकन और प्यास का मिक्स्टर हो चुका है एक जान तो यहां पर मैं इसके अंदर एड़ करूँगी वन टेबल स्कून के बराबर मैदा मैदा डाल कर मैं तीन से चार मिनट तक इसकी भुनाई करूँगी ताकि मैदे का कच्छा पंदूर हो जाए और अब मैं इसके अंदर एड़ कर रही हूँ वन फॉर्थ कप के बराबर पानी और उसके बाद हम करेंगे इसको अच्छे से तक्रीबन दो से तीन मिनट के लिए मिक्स्ट और जब यह सब मिक्स्टर एक जान हो जाएगा तो हम इसको साइड पर रखकर ठंडा कर लेंगे पिन्वील पैटिस का जो नेक्स टेप है वो है पफ पेस्ट्री के अंदर चिकन के मिक्स्टर को भरने का यहाँ पर मैंने लिए है रेडी मेड पफ पेस्ट्री और उसके अंदर मैं चिकन की फिलिंग एड़ कर रही हूँ और अब आप इसको बहुत इहतियात के साथ रोल क कर लेंगे यहाँ पर हो चुकी है यह पफ पेस्ट्री रोल और मैं इसको एक थ्रेट की मदद से कट कर रही हूँ इस तरह से आप तमाम के तमाम पिन्वील पैटिस तयार कर लेंगे और इनको मैं रख रही हूँ एक बटर पेपर के ओपर जोके मैंने ग्रीस किया हुआ है और यहाँ पर मैंने एक अंडा फेंट कर रखा है और मैं ब्रेश की मदद से यह अंडे का लेप कर रही हूँ इनके ओपर पिन्वील चिकन पैटिस को आप अवन में बेग भी कर सकते हैं और मैं आपको सिखाऊंगी कि आप इनको एर फ्राय किस तरह से करेंगे यहाँ पर म मैं इसको 10 मिनट के लिए 180 सेंटीग्रेट पर इसको मैं बेग कर लूँगी और तक्रीबन 5 मिनट के बाद मैं इनकी साइड्स भी फ्लिप करूँगी तो यह मज़े दाल से चिकन पिन्वील पैटिस हो चुके हैं तैयार और आप इन्हें जरूर इंज्वाई कीजेगा थैं क्यों आला हाफेज